हर हर महादेव, देवों के देव महादेव जी के चरण में प्रणाम, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब देवी देवताओं के चरण में प्रणाम, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गुरु भाई बहन के चरण में प्रणाम, माता पिता के चरण में प्रणाम, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गुरु भाई बहन, मैं एक कथा सुनाने जा रही हूँ, ये बहुत सुंदर कथा है, इसे ध्यान से सुनिए और पूरा सुनिए और इस, इस कथा को रह जानिए। ये दो दोस्त का कथा है। दो दोस्त था, एक राजा का लड़का था और एक वजीर का लड़का। वजीर का मतलब उसका मंत्री का लड़का था। दोनों में बहुत गहरी मित्रता था। दोनों एक साथ रहता था, एक साथ पढ़ता था, एक साथ ही खाता था, क्योंकि उसके पिता उसके घर में काम करते थे। लेकिन राजा का लड़का निर्छल थे, उनका मन में कोई लालच नहीं था। और जो मंत्री का लड़का थे वो बहुत अंदर से कपटी थे, लालची थे। उनके पास लालच से भरा हुआ था। उनको दिल में लगता था कब हम राजा के लड़का के मार दें कि धन संपत्ति मेरा हो जाए। यही सोच वो हमेशा मन में रखते थे। एक दिन का बात है कि उनके वो अपने दोस्त से बोले कि चलिए हम लोग घूमने जाएंगे। राजा के लड़का बोले, नहीं, हम नहीं जा सकते हैं घूमने, क्योंकि मुझे, मुझे पढ़ाई करना है, मुझे घर देखभाल करना है, पिताजी कचहरी में बिताते हैं, इधर उधर रहते हैं, पिताजी का फुर्सत नहीं मिलता है, समय नहीं मिलता है, हम नहीं जा सकते हैं। लेकिन फिर उनके जो दोस्त थे वो बहुत जिद किए, बोले नहीं, आपको मुझसे मित्रता नहीं है, आप मेरे बात को नहीं मानते हैं, इसलिए नहीं जाना चाहते हैं। आप सोचते हैं कि ये गरीब है, कहाँ से रुपया लाएगा, मुझसे ही खर्चा करवाएगा, इसलिए मेरे साथ आप घूमने नहीं जा रहे हैं। राजा के लड़का बोले, ठीक है दोस्त, जब ऐसा ही है तो चलो। अपने माँ से बोले, माँ मेरे लिए रास्ता का खाना खूब अच्छे अच्छे बना देना, हम एक दो महीना के लिए कहीं घूमने जा रहे हैं। माँ बोली, ठीक है बेटा, अच्छा से घूम फिर के आ जाना, अच्छा है। माँ ने अच्छे अच्छे भोजन बना के दे दी और पैसा भी दे दी उसे कि जिसमें महीना दो महीना मेरे बेटे का समय अच्छा से व्यतीत हो। घर से दोनों निकल गए। घर से निकल गए और चलते चलते, पहले के ज़माने में गाड़ी मोटर नहीं चलता था उतना, पैदल ही जा रहे थे। एक दो दिन चार दिन चलते चलते बीत गए, बहुत दूर आगे निकल गए घर से। तो शाम हो गया, रात एक रात, दो रात, तीन रात, चौथा रात, पांचवा रात जब हुआ तो घनी जंगल में पहुंच गए, जहां बहुत बड़ा जंगल था। जंगल था, आसपास में भी गांव भी था, लेकिन जंगल बड़ा बड़ा था। वहां पहुंच गए दोनों। तो अब राजा के लड़का थक गए थे बहुत ज़्यादा। बोले कि दोस्त अब हमसे चल नहीं पा रहे हैं, हम यहीं पर रुक जाएंगे। लेकिन वो बोले उनका दोस्त कि अभी तो पूरा शाम भी नहीं हुआ है, यहाँ पर कैसे रुक सकते हैं। ज़बरदस्ती कुछ दूर ले गए, कुछ दूर ले गए जहाँ सुनसान पड़ गया। दोनों वहाँ रात बिताएं, रात बिताएं। कुछ ही रात हुआ कि ये राजा के लड़का जो थे वो सो गए, सो गए। और ये जो थे उनका दोस्त एक चक्कू निकाले, उनका पैर हाथ बांध के और उनका दोनों आँख निकाल लिए और दोनों आँख निकाल के और उसी जगह छोड़ दिए। और वहाँ से वो उनका पैसा, खाना जो भी उनके पास था, कपड़ा सब कुछ लेके वहाँ से निकल दिए, निकल दिए, आगे के ओर निकल गए। और ये बेचारा छटपटा रहे हैं, किसी तरह से हाथ का रस्सी दांत से काट दिए और दांत से काट के और पैर का भी धीरे धीरे बेचारा खोल लिए। और खोल के अब सोच रहे हैं कि मुझे तो कुछ दिख भी नहीं रहा है, मेरे साथ क्या हुआ है जो मुझे बहुत दर्द हो रहा है, इतना हम परेशान हैं। दोस्त दोस्त चिल्ला रहे हैं, पर दोस्त कहाँ बोलेगा, दोस्त तो निकल गया था वहाँ से कपटी। वो बेचारा अकेला वहाँ चिल्ला रहा है, कोई नहीं मिला। एक बाघ एक बाघिन गूंजता हुआ उधर से आ रहे हैं, पूरा चिल्ला रहे हैं। ये बेचारा डर गया, लेकिन जब सोए थे तो इन्हें पता था कि यहाँ वृक्ष है, तो सोचे कि उसी जगह पर हैं, इधर उधर देखते हैं, अपना हाथ फेर के धीरे धीरे देखने लगे तो इनका पेड़ हाथ में धरा गया। धीरे धीरे पेड़ पर चढ़ गए बेचारा और पेड़ के डाल पे चिपक के बैठ गए। जब बैठ गए तो उधर से बाघ और बाघिन आई और वहाँ दोनों लड़ने लगी, गरजने लगे दोनों, पूरा गूंजने लगे और शेर बोलने लगे, मनुष्य खाओ, मनुष्य खाओ, मनुष्य खाओ। उनका पत्नी जो शेरनी थी वो बोली, महाराज यहाँ कहाँ से मनुष्य आएगा, आप क्यों आते हैं और मनुष्य खाओ मनुष्य खाओ करते हैं। शेर बोल रहे हैं, नहीं मुझे लग रहा है कोई मनुष्य है। फिर भी शेरनी बोली, नहीं महाराज ऐसा नहीं हो सकता है, क्यों आप ऐसे बोल रहे हैं। तब ये बेचारा शिव का ध्यान दिए कि महाराज आप ही मेरे सहारा हैं, यहाँ मुझे कोई नहीं मदद कर सकता है, आप मुझे मदद कीजिए और इस शेर से बचा लीजिए महाराज। बचपन से आपका पूजन किए, हमको माता पूजा करती थी, हम भी करते हैं, इसलिए मुझे आप सहायता होइए। तो शेर और शेरनी दोनों चुप होकर, और शेरनी बोली अपने पति शेर से, महाराज आप मनुष्य खाओ मनुष्य खाओ क्यों करते हैं, आप मुझे एक कहानियाँ सुनाइए।
तो शेर बोले, क्या कहानी कहें, मुझे कोई कहानी याद नहीं आ रहा है, लेकिन हाँ आज का दिन जो है बहुत शुभ दिन है। बोले, क्या शुभ है महाराज? तो आज का दिन जो अंधा रहेगा उसको भी आँख हो जाएगा। बोले, कैसे? तो जो ये बर का पेड़ है इसका टूसा का तोड़ के और दूध जो आँख में लगा लेगा तो उसका आँख हो जाएगा अच्छा, कटोरे कटोरे के जैसा आँख हो जाएगा। शेरनी बोली हंस के, महाराज ऐसा ये चमत्कार है? बोले, हाँ ऐसा हो जाएगा। बोले कि और कुछ बोलिए ना महाराज। बोले कि अरे कुछ और भी कहानी मेरे पास है। बोले क्या? तो अरे जो हम लोग इ टिल्हा पर कूद रहे हैं, इ टिल्हा में बहुत सारा धन है, इतना धन है कि अगर जो कोई कोड़वा लेगा इसको तो माला माल हो जाएगा। शेरनी बोली, महाराज यदि कोई सुन लिया तो? शेर बोले, अरे कौन सुन सकता है, कोई नहीं सुनेगा, सुन कैसे लेगा, नहीं ऐसा नहीं हो सकता है। वो बोली बेचारी, उसका बात पूरा सुन लिए वो दोनों का बात। धीरे धीरे बर का एक डाढ़ तोड़ के और वो धीरे धीरे अपना हाथ से देखे कि टूसा है, उसका तोड़ के दूध लगा लिए और दोनों आँख इनका फिर से सुंदर सुंदर बन गया। वो जो पहले थे उसी तरह बिल्कुल इनका आँख का रोशनी हो गया। वो बेचारा देखने लगे कि हाँ शेर शेरनी तो इसी तरह यहीं पर दोनों बैठी हुई है। सुबह हुआ और शेर और शेरनी दोनों वन में चल गए और ये बेचारा धीरे धीरे गांव के ओर गए और गांव में जाके और बोले कि भाई यहाँ बेलदार रहते हैं? लोग बोले हाँ रहते हैं, क्या काम है? बोले हमको थोड़ा मिट्टी कोड़वाना है। वो बेलदार के ला के और मिट्टी वहाँ पर कोड़वाने लगे। जब सात हाथ कोड़वाए तो पूरा सोना चांदी हीरा पूरा जेवरात वहाँ निकलने लगा। और जब निकलने लगा तो ये बेचारा पूरा निकलवा कर और किसी राजा के घर में एक रूम लेकर रह गए। और राजा के बोले, सब माल उसके घर में रख दिए और राजा के बोले कि राजा साहब यहाँ ज़मीन मिलेगा? राजा साहब बोले क्यों नहीं, ज़मीन मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा। वो बेचारा ज़मीन लिए। सबसे पहले शंकर जी का एक सुंदर मंदिर बनवाए और ज़मीन लेके अपना घर भी बनवाए। राजा साहब बोले क्या आप कुंवारे हैं, शादी नहीं किए हैं? उन्होंने बोले नहीं, हम शादी नहीं किए हैं। राजा साहब बोले क्या आप मेरी बेटी से शादी कर सकते हैं? वो बोले हाँ क्यों नहीं, हम भी एक राजा का ही पुत्र हैं। और अपना पूरा परिचय दिए। राजा साहब अपना बेटा से शादी कर दिए। लेकिन ये क्या किए कि अपने पत्नी से बारह बरस के लिए सदाव्रत बांटने को लिए लगा दिए। बोले कि इतना धन हम क्या करेंगे ऐसे, हम अपना पत्नी से बारह बरस भूखे को अन्न प्यासे के पानी नंगम को चीर दिलवाएंगे, जिसमें हमें शांति मिलेगा। ठीक है, उनको राजा भी बोले कि हाँ बहुत अच्छा लगेगा कि लोग यहाँ आएंगे और उनके लिए बहुत बड़ा फील्ड बनवा के और पूरा घेरा देवा के वहाँ सदा व्रत बांटने लगे। रोज रानी सदा व्रत बांटती थी, नौकर चाकर बनाते थे। और कुछ दिन हुआ तो उसका दोस्त भटकते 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 आया। दोस्त आया साल दो साल के बाद तो देख रहा लोग से खाना मांगने लगे गांव में। तो गांव वाले लोग बोले अरे यहाँ तुम क्यों खाना मांग रहे हो, देखो एक राजा हैं, वो अजनबी राजा हैं, साल दो साल से बसे हैं और उनके पास बहुत धन है, राजा के बेटी से शादी किए हैं, बहुत ऊंचा बड़ा महल बनाए हैं और महल बना के और वहीं रह रहे हैं, सदा व्रत बांटते हैं, कपड़ा देते हैं, सब कुछ देते हैं, जाओ वहीं पे जाओ। ये भी वहाँ गया और वहाँ गया तो ये तो रानी के नहीं पहचाना, क्या पता कि कौन है, लेकिन अपने दोस्त को देखा तो ये पहचान गया कि अरे ये मेरा दोस्त है जो हम मार दिए थे उससे, लेकिन ये कैसे हो सकता है, उसको तो हम दोनों आँख निकाल लिए थे, लेकिन ये जीवित कैसे हो गया। पूरा संकोच में पड़ा हुआ है कि भाई ये किस तरह जीवित हो गया, ये सोच रहा है मन ही मन। लेकिन खाना भी खा लिया, कपड़ा भी ले लिया, एक रात रह भी गया, दूसरा रात फिर भी रह गया। रात में जब सब कोई चल गए तो फिर जाके अपने दोस्त के बगल में बैठ गया और बोल रहा है कि भाई राजा साहब आपका घर कहाँ है? तो बोले जहाँ मेरा, जहाँ हम दिख रहे हैं वही मेरा घर है। बोलो क्या काम है मुझसे? बोले कि नहीं, आप अपना सच्चाई बताइए कि आपका घर कहाँ है। तो वो तो चिन्ह रहे थे अपने दोस्त को, लेकिन बताएं सच। जब सच बताएं तो बोले कि यार हम आपका आँख निकाल लिए थे और आपको हम बहुत मारे थे, आपका पैर हाथ बांध दिए थे और वहाँ लोग बोलते थे कि वहाँ बाघ बाघिन रहता है, वो आई थी और उन लोग आए नहीं खाएं? बोले नहीं हमें खाई नहीं। बाघ बाघिन आए और रस्सी खोल दिए और रस्सी खोल के और हमको वो जो बर का पेड़ था उसमें से एक डाल तोड़ लिए और तोड़ के उसे उस डाल में से दूध लगा दिए उसका टूसा का, और बोले उठो, तुम्हें इस हालत कौन किया है, चलो कोई बात नहीं, कोई भी करे, लेकिन तुम पहले की तरह हो जाओगे। और हमको आँख में दूध लगाए तो फिर वैसा ही जैसे मुझे पहले था आँख वैसा ही हो गया, सगरो दिखने लगा। और बाघ बाघिन दोनों बोले कि चलो ये जो हम खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, इस मेरा टिल्हा खड़ा है, उसे कोड़वा दो बेलदार से और यहाँ धन मिलेगा, बहुत धन है, इसे निकलवा के और जाके राजा से बोलो, राजा तुम्हें थोड़ा ज़मीन दे देंगे, खरीद लो और घर बना लो और घर बना के और शादी भी कर लो, शादी करके और अपना पत्नी से सदा व्रत बंटवाना, इसीलिए हम ये कर रहे हैं। तो उनका दोस्त जो जीर का लड़का थे वो तो पूरे लालची थे, वो सोचे कि चलो वही हम क्यों नहीं करें। वो फिर से बोले अच्छा ऐसा कीजिए ना, मेरा भी आँख आप दोनों निकाल लीजिए चाकू से और मुझे भी वहीं पहुंचा दीजिए। ये बोले नहीं, हम आपको ऐसा नहीं कर सकते हैं, आप खुद को जाइए, आपका तो आँख निकालना खुद आता है, आप तो मेरा आँख निकाले थे, आपका आँख हम कैसे निकाल सकते हैं। दोस्त आप जाइए उसी बर के पेड़ के पास और अपना आँख निकाल दीजिए, वहीं लेटिएगा घोलटाइएगा, बाघ बाघिन आएगी तो खुद आपका देख लेगी। बोली बोले कि ठीक है। वो जीर का जो लड़का थे इनका दोस्त, वो उसी बर के पास गए और जाके चक्कू से निकाल लिए अपना आँख फोड़ लिए दोनों, और आँख फोड़ के और पैर बांध लिए थे, किसी तरह से आँख भी बांध, हाथ भी बांध लिए और बांध के और वहीं घोलटाने लगे। जब बाघ और बाघिन आई तो बोलने लगी बा बोलने लगे बाघ मनुष्य खा मनुष्य खा मनुष्य खा, पूरा गूंजने लगे। तो बाघिन बोली महाराज यहाँ मनुष्य कैसे आएगा, कहाँ से आएगा। बाघिन को डांट दिए शेर खान, बोले कि उस दिन भी आप बोले कि मनुष्य नहीं है, लेकिन मनुष्य था। मेरा देखो तो अखाड़ा को कोड़ खत के सब कैसे बर्बाद कर दिया है, हमें कूदने में नहीं बनता है, हम पहले ढूंढ लेंगे। और पूरा शेर खान ढूंढने लगे तो देखे कि एक मनुष्य पड़ा हुआ है, उसको दोनों मिलके नोच नोच के खा गए। पूरा आराम से दोनों खाए और खा के खुश हो गए। बोले कि अरे बहुत मज़ा आया खा के, तो हम लोग दोनों का बहुत दिन के बाद मनुष्य का शिकार मिला, भोजन मिला, चलो दोनों खुश हो गए। अब यहाँ राजा रानी का जो आसरा था राजा का, वो तो पूरा हो गया। दोस्त के ही आसरा से वो सदाव्रत बांट रहे थे कि एक दिन वो इसी रास्ता से आएगा जरूर, और सचमुच में आ गए। जब आ गए और उन्हें देख लिए अपने नज़र से कि वो इस दुनिया में नहीं रहा, तो अपने रानी से बोले कि रानी, अब हम अपना घर भी जाना चाहते हैं, चलो हम हमारे माँ के पास, हमारे पिताजी के पास, मेरे माता पिता भी हैं जिनका बहुत बड़ा आसरा होगा। रानी बोले, महाराज हम तो चलेंगे, लेकिन थोड़ा पहले मेरा मैके चलिए। और मैके गए, मैके गए दोनों अपने, तो जाके राजा से बोले कि पिताजी बहुत दिन हम आपके गांव में रह लिए, अब थोड़ा दिन के लिए हम अपना घर भी जाते तो बहुत अच्छा लगता। उनके पिता बोले, ठीक है जाओ, लेकिन मेरे तरफ से जितना अन्न धन संपत्ति लेना है वो ले लो। ये लड़की बोली, पिताजी आपके तरफ से मुझे एक डोली और चार कहार चाहिए, इनके लिए घोड़ा चाहिए और किसी चीज़ का कमी नहीं है, क्योंकि मेरे पास जो भी है वो आपका दिख रहा है और मेरा ससुराल में भी यही एक पुत्र हैं। बोले कि ठीक है, लेकिन अपने पिता से बोली लड़की, पिताजी हम जा रहे हैं, लेकिन मेरे शंकर भगवान को पूजन आप नहीं छोड़िएगा। बोले ठीक है। एक और ये दोनों वहाँ से चल गए, अपने घर चल गए। उसके पिता ने एक दिन अपने नौकर के बोले कि जाओ एक लोटा जल ले जाके शंकर जी के चढ़ा दो। उसके नौकर ने एक लोटा जल चढ़ाए और फेंक के जल चल गए। जब फेंक कर जल चल गए तो इनका घर में संपत्ति का हीन हुआ। इन्हें स्वप्न में आया कि राजा तू अभिमानी हो, जब तुम्हारे बेटी और दामाद दोनों यहाँ से चल गए हैं मेरे आराधना पूजन के छोड़ के, तो तू अपने नौकर से जल मेरे पास फेंकवा दिया हो, तुम्हें तेरा घमंड हो गया है। राजा हाथ जोड़कर भगवान से प्रार्थना किए कि महाराज मेरा धन को आप कुछ नहीं कीजिए, मैं आपका भी सेवक बनूंगा। और राजा पूजा करने लगे उनके, रोज आके अपने मंदिर में पूजा करते थे। ये दोनों जब अपना घर आए तो इनके माता पिता देख के बहुत खुश हुए, लेकिन वो जो थे मंत्री, वो पूछने लगे कि तो मेरा लड़का को क्या हुआ? बोले कि आपका लड़का हम नहीं जानते, मुझे कोई पता नहीं, वो तो चार दिन के बाद ही मेरा साथ छोड़ दिया था, वो तो मुझे मार पीट के चल गया था और मार पीट के और मुझे आँख निकाल के और चल गया था। ये तो कृपा है ऊपर वाला शंकर भगवान के कि मुझे बचा लिए हैं और मैं मैं जीवित हूँ उन्हीं का कृपा से। आपका पुत्र के बारे में हम नहीं जानते हैं, मुझे कोई पता नहीं, आप अपना पुत्र को ढूंढिए खोजिए।
वो जो वजीर थे वो बेचारा क्या करें, कुछ नहीं, लेकिन उनका भी बहुत बड़ा हाथ था इन्हें मरवाने के लिए। अपने बेटे को ऐसा शिक्षा वही दिए थे कि जब इनका पुत्र ही नहीं रहेगा तो इनका धन क्या होगा, हम लोग ले लेंगे इनका धन। लेकिन उनका मन का सोचा नहीं हुआ, क्योंकि ये बहुत बड़ा सेवक थे शंकर भगवान का, शिष्य थे शंकर भगवान का, पूरे परिवार शंकर भगवान का पूजा करते थे, इसलिए इनका सोचा हुआ मनोकामना पूरा नहीं हुआ। जो राजा सोचते थे वही हुआ और अपना परिवार के साथ ये पूरे जिंदगी बिताने लगे, अच्छे से रहने लगे, खुशी खुशी। यदि मेरा कथा अच्छा लगा होगा तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।